हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो बड़ी खबर आ रही है, बीपीएससी से आ रही है। आप देख रहे हैं दो नोटिस है जो कि बीपीएससी के वेबसाइट पर आ गई है। पंद्रह दस दो हज़ार चौबीस का पहला नोटिस है, उसके बाद जो कि दूसरा नोटिस भी, और दोनों जो है सत्तरवीं बीपीएससी से संबंधित और बहुत ही महत्वपूर्ण है जो कि इसको डाउनलोड करते हैं। डाउनलोड करने के बाद इसमें क्या आता है देखते हैं कि कब तक है जो कि डेट बढ़ी और किसकी है जो कि सीटें जो कि बढ़ी है उसके बारे में जानते हैं। और ये खुल गई है और अपडेट डिटेल्स में दिया गया है कि लिंक के माध्यम से वन टाइम रजिस्ट्रेशन में अंकित अभ्यर्थी का नाम, पिता का नाम, माता का नाम एवं जन्म तिथि के कॉलम को छोड़कर ये सब आप सुधार नहीं सकते। अगर कोई सोच रहे हैं कि अभ्यर्थी का नाम, पिता का नाम, जन्म तिथि सब कर सकते हैं तो ये नहीं सुधार सकेंगे। इसके लिए जो कि आयोग है जो कि उन्नीस दस चौबीस से ऑनलाइन की अंतिम तिथि तक जो कि लोग मतलब सुधारने के लिए भी जो कि लिंक दे देगा, लेकिन अपडेट डिटेल में ये सबको छोड़ के बाकी सब आप कैटेगरी और भी जो गलतियाँ हैं, एड्रेस में गलतियाँ हैं, ये सब सुधार। दूसरा क्या है, एकीकृत सत्तरवीं संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा हेतु ऑनलाइन आवेदन यदि अभ्यर्थियों द्वारा भुगतान कर आवेदन की प्रक्रिया पूर्ण कर ली गई है एवं अंकित किए गए डाटा तथा फोटो इत्यादि में त्रुटि हो तो वैसे अभ्यर्थी भी उक्त कॉलम चार में कॉलम को छोड़कर ये जो चार कॉलम है, नाम और ये इसको छोड़कर सुधार कर सकते हैं। मतलब फ़ोटो भी अगर है गड़बड़ लग रहा तो वो भी सुधार सकते हैं। वैसे अभ्यर्थी जिनके द्वारा परीक्षा शुल्क का भुगतान करते हैं ऑनलाइन पूर्ण करने गए, मतलब जेंडर में भी सुधार आप कर सकते हैं। मेल है फीमेल, आरक्षण code B C, B C, E W S, S C, S T, ये सब में भी सुधार कर सकते। अतिरिक्त परीक्षा शुल्क का भुगतान है जो कि माध्यम से करना होगा। इसके लिए जो कि ऐसा नहीं कि आप फ्री में कर सकते, पैसा इसके लिए आपको देना पड़ेगा। और डिमांड ड्राफ्ट एवं लिफाफे पर रजिस्ट्रेशन नंबर ये सब सुन पते पर स्पीड पोस्ट के माध्यम से जो कि कर सकते हैं। मतलब ये जो सुधार है ये आप बैंक ड्राफ्ट, डिमांड ड्राफ्ट ये सबसे आप भेज सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन जो बहुत इम्पोर्टेंट है और ये जो है चार ग्यारह तक होगी, जो अठारह तक थी, अक्टूबर तक थी, वो बढ़ गई है लगभग है जो कि आपको सोलह से सत्रह दिन बढ़ गए। और ये ज़रूरी भी था क्योंकि बहुत सारे लोगों क्योंकि फॉर्म में जो कि बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने पड़ते हैं और तो बहुत सारे लोगों को उतनी जानकारी नहीं होती है कि कब तक फॉर्म भरना है या काफ़ी कम समय दिया गया। तो ये बहुत बड़ी खबर है कि चार ग्यारह तक है जो कि आपकी फॉर्म भरने की तिथि है जो कि बढ़ा दी गई है। उसके बाद जो कि लिखा गया कि अब विस्तार नहीं किया जाएगा। तेईस नौ एवं वन अपडेट की इस और जो सुधार करने के लिए दिया है अपडेट या सुधार उन्नीस दस से चार ग्यारह तक है। ऑनलाइन आवेदन सबमिट एवं पेमेंट करने सुनिश्चित होंगे, सारी सूचना सही है।
अपडेट ऑप्शन उपलब्ध कराने के उपरांत भी यदि त्रुटि रह गया तो उसका जिम्मेवार आप होंगे। अगर आप बाहर हो तो उसके लिए आयोग जिम्मेवार नहीं होगा। तो बड़ी खबर है कि आपको चार ग्यारह तक है जो कि आपको मौका दे दिया गया। जो भी सर्टिफिकेट आपके ओरिजिनल नहीं है, जैसे बहुत सारे लोग गलतियाँ क्या क्या जो मेजर करते हैं कि ग्रेजुएशन का मूल सर्टिफिकेट वो जो है छात्र है जो कि नहीं लाते हैं। और वो कब लाएँगे? जब फॉर्म भर लेंगे, अंतिम तिथि खत्म हो जाएगी चार ग्यारह के बाद, तब प्रयास। ये प्रयास अभी कर ले, क्योंकि इससे बहुत सारे लोग बाहर हुए हैं सिर्फ मूल प्रमाण पत्र के कारण। क्योंकि आप लाएँगे मूल प्रमाण पत्र, इंटरव्यू में दिखाएँगे कि देखिए आया, लेकिन आप प्रयास ये करें कि चार ग्यारह के पहले ही आप जो बाद में प्रयास करेंगे वो मूल प्रमाण पत्र लोगों ने प्रोविजनल पर ही काम चलाते हैं और वहाँ खोज देता है मूल प्रमाण पत्र, वहाँ पर है जो कि समस्या आ जाती है ग्रेजुएशन के जो सर्टिफिकेट की मूल प्रमाण पत्र। इसीलिए है जो कि ये प्रयास करेंगे तो ज़्यादा। और फिर क्या है, बहुत सारे लोग हैं जो कि एन सी एल हो गया या ई डब्ल्यू एस बनवाते नहीं हैं। अगर नहीं बनाए हैं तो पहले एन सी एल में एक जो सुविधा है कि कम से कम आप बिहार सरकार के बनाए हुए हैं अगर N C L non creamy layer certificate, तो एक उपाय है कि अगर एक साल पुराना भी है तो आप घोषणा पत्र है जो कि वो फॉर्मेट में भरकर आप फ्री हो सकते। लेकिन E W S S C S T को ये सुविधा नहीं है, इसलिए है जो कि एस सी एस टी में भी चलेगा कि एक बार भी बना हुआ तो वो भी चलेगा, लेकिन ई डब्ल्यू एस की जो है वो सुविधा इसमें नहीं है। ऐसी जाति प्रमाण पत्र भी सभी दिन के लिए वैलिड रहता है। अब आते हैं दूसरी खबर, किसकी सीटें जो कि बढ़ी है उसको देखते हैं। एडिशन सत्तर वैकेंसी है जो कि बढ़ी है, तो आखिर किसकी बढ़ी है देखते हैं। तो ये सीटें सीट भी है जो कि 2000 पार कर गई है। और ये जो है प्रोबेशन पदाधिकारी की है जो कि जुड़ी है इसमें, और ये जो है आपको पैंतीस पद जो कि जुड़ी सहायक निबंधक सहयोग समितियाँ एवं समकक्ष, इसका भी जो कि उनतीस पद है जो कि जुटा है। टोटल चौंसठ पद बीस महिला आरक्षण का। वित्तीय प्रशासनिक सेवा के है जो कि आपको पद जो है जो कि छः पद है जो कि जुड़े हैं। और उसमें दे दिया गया है कि इसमें जो वित्तीय प्रशासनिक पदाधिकारी है वो वाणिज्य अर्थशास्त्र गणित में ही रहेंगे, तभी वो फॉर्म भर सकते हैं। तो दो हज़ार सत्ताईस पद है जो कि हो गए हैं, मतलब ये जो 2000 का कोटा जो है ये पूरा हो गया है। और तीन पद है जो कि टोटल मानकर चले जुड़े हैं। छः है जो कि वित्तीय प्रशासनिक पदाधिकारी एवं समकक्ष वित्त विभाग के अंतर्गत आता है, सहायक निबंधक है जो कि सहयोग समिति एवं सहकारिता विभाग के अंतर्गत, और प्रोबेशन अधिकारी। और लेवल जो है ये तीनों के नाइन है, बाईस वर्ष से जो कि न्यूनतम एज होनी चाहिए इसमें। तो ये जो है आपको तो आपको डॉक्यूमेंट से संबंधित अभी भी अगर कोई फॉर्म भर चुके हैं तो आप अपडेट के लिए आप कर सकते हैं। लेकिन जो अगर आपसे डॉक्यूमेंट से संबंधित सर्टिफिकेट बनाने से या अभी तक नहीं बना है तो उसे आप क्वेरी है जो कि कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में। तो इसी के साथ धन्यवाद।